बेसिकली ये ये जो एक्ट है इसमें ये प्रोविज़न है कि जो भी गरीब लोग हैं, ऑफकोर्स सभी को नहीं, लेकिन जो भी गरीब हैं जो खाना अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, जिनको खाना भी नहीं मिल सकता है या जो अनाज नहीं खरीद सकते हैं, उन्हें सरकार सस्ते रेट पे, मतलब एकदम नॉमिनल रेट पे उन्हें अनाज प्रोवाइड करेगी ताकि वो कम से कम खाना खा सकें। ठीक है। और ये ऐसा क्यों कर रही है सरकार? क्योंकि आर्टिकल 21, आर्टिकल 21 आप जब पढ़ोगे पॉलिटी में तो आपको पता होगा कि ये मोस्ट इवॉल्व फंडामेंटल राइट है। ठीक है, इसमें राइट टू लाइफ के साथ साथ इसमें और भी बहुत सारे राइट्स हैं। ठीक है, उसी में एक राइट है आर्टिकल 21। अगर हम बैकग्राउंड के बारे में डिस्कस करें ये लॉ के, तो इसकी पृष्ठभूमि क्या थी? तो आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ जो है, it encompasses right to live with human dignity. ठीक है, डिग्निटी मतलब सम्मान के साथ। ठीक है, मतलब सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है कि right to life includes right to live with human dignity, मतलब सम्मान के साथ रहने का अधिकार है लोगों को, किसी भी मनुष्य को सम्मान के साथ, इज्जत के साथ रहने का उसे अधिकार है। मतलब सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ वो जिंदा है, उसे जिंदा तो रहना ही है, उसे साथ साथ में उसे डिग्निटी भी उसकी मेंटेन होनी चाहिए। ठीक है, और डिग्निटी कब होगी जब मेंटेन? जब कम से कम एटलीस्ट बेसिक जो रिक्वायरमेंट है फूड, फूड जब उसे मिलेगा, क्योंकि बिना फूड के तो डिग्निटी पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि जब खाना नहीं मिलेगा तो आदमी क्या करेगा, कुछ भी कर, कर सकता है। ठीक है, भीख वगैरह जनरली तभी मांगते हैं आदमी, तभी का करता है, कोई शौक में तो करता नहीं है, राइट। क्या है रेट में फूड फ्रॉम जन वितरण प्रणाली? Yes yes Pintu, yes yes Tanu. So इसलिए आर्टिकल 21 की वजह से इसे लाया गया, क्योंकि आर्टिकल 21 ये कहता है कि right to life includes right to live with human dignity. तो ह्यूमन डिग्निटी को प्रोटेक्ट करने के लिए सरकार ने national food security act 2013 enact किया, जिसमें ये प्रोविजन डाला गया। National food security act में क्या प्रोविजन है, इस एक्ट में क्या प्रावधान है? ठीक है, प्रावधान इसमें यही प्रावधान है कि subsidised, subsidised food grains to poor people, ठीक है। सब्सिडाइज्ड मतलब सरकारी सहायता दी जाएगी, ठीक है, सरकार उसका कॉस्ट जो है सरकार बेयर करेगी। अब इसमें कितना है, इसमें बेसिकली ये जो कितने लोगों को लगभग दिया जाता है, तो इसका जो स्टैटिस्टिक्स है national food security act का गवर्नमेंट ने जो दिया हुआ है वो है 75% ऑफ द रूरल पॉपुलेशन। ये कवर करता है 75% ऑफ द रूरल पॉपुलेशन, ठीक है, and 50% of the urban population, 50% of the urban शहरी पॉपुलेशन जिसे दिया जाता है किसके through, under through targeted, targeted public distribution system, ठीक है, जन वितरण प्रणाली, ठीक है ना। आप इसे लिख सकते, क्या लिख, क्या सॉरी, लक्षित, लक्षित जन वितरण प्रणाली, ठीक है। मतलब बेसिकली लक्षित मतलब टारगेट किया जा रहा है। टारगेट किसको किया जा रहा है? जो गरीब लोग हैं, जो कमजोर लोग हैं, उनको टारगेट करके, उनको आइडेंटिफाई करके उनको राशन कार्ड दिया जाता है। राशन कार्ड दिया जाता है कि उसमें ये लिखा होता है कि हाँ भाई आप गरीब हो, आप कमजोर हो, आपको मिल सकता है अनाज, ठीक है। क्योंकि आप ऐसे कोई भी आदमी कहेगा मैं गरीब हूँ, हर आदमी कहेगा गरीब हूँ मैं, अगर फायदा लेना है तो गरीब बन के कहेगा ना। तो इसीलिए सरकार क्या करती है, गरीब को आइडेंटिफाई करने के लिए राशन कार्ड देती है, ठीक है। तो ये हो गया, ये मेन प्रोविजन है, हो गया। इसके बाद और क्या है, हो गया ना ये। इसके बाद इसमें और भी एक चीज है कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, कौन डिस्ट्रीब्यूट करेगा, ज्वाइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्टेट गवर्नमेंट की, ठीक है। So this is a joint responsibility, of central government plus state government, ठीक है, साझा जिम्मेदारी है, ठीक है, जॉइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी। यस तनु, लगभग two two third two third population, दो तिहाई पॉपुलेशन को ये मिलता है लगभग, क्योंकि seventy percent population fifty percent करोगे तो लगभग, हाँ वही लगभग two third two third population को मिलता है, ठीक है। सो जॉइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है सेंट्रल गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट की। सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट बेसिकली अनाज देता है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट जो आपको पता है कि एमएसपी पे, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे, ठीक है, एमएसपी रेट पे क्या करता है, ये आपको वीट वगैरह, वीट, राइस, गेहूं, चावल, ये सब जो क्या करता है, प्रोक्योर करता है, करता है ना, आपको पता होगा ना, उसके लिए किसान आंदोलन हुआ था एमएसपी वगैरह रेट के लिए, पता है कि नहीं पता सबको? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य जो होता है एमएसपी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, तो सेंट्रल गवर्नमेंट एमएसपी पे जो गेहूं, चावल वगैरह प्रोक्योर करता है, उसे क्या करता है, खुद खाते हैं वो लोग, तो हाँ फिर दे देते हैं। तो वही काम करते हैं यहाँ पर, ये एक्ट में वही चीज बताया गया है कि पहले ये लोग प्रोक्योर करते हैं, खरीदते हैं लोग किसानों से एमएसपी पे, ठीक है, मान लो दस रुपया बीस रुपया जो भी एमएसपी होता है, एमएसपी हर साल चेंज होता रहता है, तो एमएसपी पे खरीदा, उसे एफसीआई के गोडाउन में रखते हैं। एफसीआई क्या है? फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये सरकार की संस्था है, ठीक है ना। तो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के गोडाउन में रखेंगे, देश भर से जो अनाज खरीदेंगे, और उसके बाद यहां से ये लोग स्टेट गवर्नमेंट को इशू करते हैं, यहां भेजते हैं, यहां से अनाज भेजेंगे और यहां तक इनके हर स्टेट को भेज दिए। हर स्टेट में डिपो होता है, डिपो मतलब जहां पर स्टोरेज कर सकते हैं, तो वहां पर गोडाउन में एफसीआई के गोडाउन में भेज देंगे, और फिर वहां से वहां से स्टेट से होता है fair price shop, fair price shop, ठीक है, एफएसपी सॉरी एफपीएस ना, फेयर प्राइस शॉप, ठीक है। तो फेयर प्राइस शॉप मतलब पता है ना आपको, राशन की जो दुकान, जिसको हम लोग राशन की दुकान बोलते हैं, हाँ हाँ, तो जो भी राशन की दुकान जो आपके गांव में होती है, आपको पता है कि नहीं बनाया है, ऐसे देख रहे हो जैसे सुना ही नहीं कभी, पता है ना? हाँ, तो राशन की दुकान होती है, शहरों में भी होता है। तो जो राशन की दुकान है वहां तक ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपने एफसीआई के गोडाउन से हर स्टेट को भेज दिया, फिर वहां से हर स्टेट में जाने के बाद वहां से फिर ट्रक में वो जो स्टेट है वो बताएगा कि यहाँ यहाँ मेरा शॉप है, राशन का दुकान है, यहाँ यहाँ माल इतना इतना अनाज पहुंचा देंगे, ठीक है। तो यहाँ जब एफपीएस पहुंच जाता है फेयर प्राइस शॉप पे, उसके बाद यहाँ से पब्लिक को मिलता है, यहाँ से पब्लिक को मिलता है जिसके पास राशन कार्ड होता है, जिसके पास राशन कार्ड होता है और जो एलिजिबल है, जो राशन कार्ड जो भी है, राशन कार्ड के हिसाब से एलिजिबिलिटी डिसाइड होती है और उसे मिलता है, ठीक है। तो ये पूरा सिस्टम है। आप सेंट्रल गवर्नमेंट पहले प्रोक्योर किया किसानों से, किसानों को भी फायदा हो गया, फिर उसके बाद अब वही सेंट्रल गवर्नमेंट उनसे खरीदा, लेकिन सॉरी सॉरी ठीक है, उसके बाद ये क्या होता है कि एफसीआई सॉरी किसानों से खरीदा, किसानों को फायदा हो गया, उसके बाद ये लोग स्टेट गवर्नमेंट को भेज दिए और भेजने की जिम्मेदारी सेंट्रल गवर्नमेंट की होती है, और फिर वहां से ये लोग फेयर प्राइस शॉप पे पहुंचा देते हैं और वहां से राशन कार्ड होल्डर जो होते हैं उनको अनाज मिल जाता है, सब्सिडाइज्ड रेट पे मिलता है, एमएसपी पे नहीं मिलेगा, यह ध्यान रखना। खरीदते तो ये लोग एमएसपी पे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, लेकिन देते कितने पे है? सब्सिडाइज्ड रेट, जिसका दाम कितना है? तीन रुपया, दो रुपया, एक रुपया, ठीक है ना। तीन रुपया चावल का रेट है, दो रुपया गेहूं का रेट है और एक रुपया मोटा अनाज, ठीक है, एक रुपया कोर्स ग्रेन। तो तीन चीजें मिलती है, wheat, rice and coarse grain, मोटा अनाज। तो ये तीनों चीजें आपको यहां से मिलेगी सब्सिडाइज रेट पे, wheat, rice and coarse grain, मोटा अनाज। मोटा अनाज में बाजरा वगैरह सब जो आता है, ठीक है ना, ये सब मिलता है at the rate of three two one, sorry rice का प्राइस है तीन, गेहूं का दो और इसका वन, वन रुपीज पर केजी है, ठीक है ना, two rupees per KG, three rupees per KG. तो इतना सस्ता दे देते हैं वो लोग, सरकार दे रही है आपको। क्यों दे रही है? ताकि भाई लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं इसलिए दे रहे हैं। समझ में आ गया? अब ये किसको मिलता है? पॉपुलेशन को, जो भी 75% टू थर्ड पॉपुलेशन है, वो पॉपुलेशन को सरकार ने दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। एक कैटेगरी है, हाँ वो तो था पहले था लगभग, वो टारगेटेड public distribution system जब था तो उसमें था, अब उसी को दो अलग नाम कैटेगरी दे दिया हुआ है। एक है अंत्योदय अन्न योजना, ठीक है, अंत्योदय अन्न योजना, और दूसरा priority household, priority household, ठीक है, प्राथमिकता वाले परिवार। एक है अंत्योदय अन्न योजना वाले परिवार जो हैं, अंत्योदय अन्न योजना वाले कौन होते हैं? पुअरेस्ट ऑफ the poor, मतलब जो गरीबों में सबसे गरीब है, ठीक है, गरीबों में भी गरीब, एक्सट्रीमली पुअर। और प्रायोरिटी हाउस होल्ड मतलब उससे थोड़ा सा बेटर पोजीशन पे, ठीक है। तो पॉपुलेशन को दो कैटेगरी में डिवाइडेड डिवाइड हो गया है इस एक्ट में, particularly national food security act में दो पॉपुलेशन को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जो भी एलिजिबल पॉपुलेशन है, ठीक है, जो भी एलिजिबल पॉपुलेशन है जिनको यहाँ से अनाज मिलेगा उनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक है अंत्योदय अंत्योदय अन्न योजना फैमिली ए ए वाई, ठीक है। और दूसरा ये हिंदी में भी इसको यही बोलेंगे, ठीक है, हिंदी में भी वही है, इंग्लिश में भी वही है, प्रायोरिटी हाउस होल्ड, प्राथमिकता वाले परिवार, प्राथमिकता वाले परिवार, ठीक है। सो ये दो कैटेगरी में डिवाइडेड है। इसमें क्या है कि इनको क्वांटिटी में फ़र्क है, क्वांटिटी में जो अनाज मिलता है उसके क्वांटिटी में फ़र्क है। इसमें अंत्योदय अन्न योजना में 35 केजी, 35 केजी पर मंथ पर फैमिली, ठीक है, अनाज मिलेगा। Tanu yes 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 yes, SDG भी फुलफिल होगा, यस, जीरो हंगर वगैरह, गरीबी हटेगी, गरीबी भी हटेगी और हंगर भी हटेगा, ठीक है ना, तो एसडीजी भी फुलफिल होगा, तनु ने बताया सही, यस यस। सो अंत्योदय अन्न योजना में आप जो अंत्योदय यो-, अन्न योजना का जिसके पास राशन कार्ड है, ठीक है, उसको मिलेगा 35 किलो पर मंथ पर फैमिली। अब वो फैमिली में दो लोग हैं या चार लोग हैं या पांच लोग हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, एक परिवार के राशन कार्ड को होल्डर को 35 किलो अनाज मिल जाएगा। और दूसरे जो लोग हैं उनको मिलेगा आपको 20 केजी था, उन 5 केजी पर पर्सन है, सॉरी 5 केजी पर पर्सन पर मंथ, मतलब हर व्यक्ति के हिसाब से मिलेगा। एक परिवार में अगर चार लोग हैं तो कितने व्यक्ति हो गए, चार, तो कितना अनाज मिल गया, 20। छह लोग हैं तो 30 किलो, ठीक है, तो पर पर्सन हर आदमी के हिसाब से पर के 5 केजी मिलेगा, ठीक है। कितने रेट में मिलेगा, 3 रुपया, 2 रुपया, 1 रुपया के रेट पे चावल, गेहूं और मोटा अनाज, ठीक है। एनी डाउट? हम्म। और दूसरा चीज, ये जो राशन कार्ड जो मिलता है, ये राशन कार्ड कौन देता है, सेंट्रल गवर्नमेंट या sir, state government? Sorry, state government, yes. अनाज पहुंचाने का काम कौन, किसका है, सेंट्रल का, ठीक है। अनाज पहुंचाने का काम किसका है, सेंट्रल गवर्नमेंट का। लेकिन उसके बाद डिस्ट्रीब्यूट करने का, और डिस्ट्रीब्यूट कैसे होगा, राशन कार्ड वगैरह से। और राशन कार्ड जारी करना, किस किस को राशन कार्ड मिलेगा, वो पब्लिक को आइडेंटिफाई करना, वो सारा काम किसका है, स्टेट गवर्नमेंट का। फेयर प्राइस शॉप को चलाना, किसी को कोई शिकायत हो गया तो उसे सॉल्व करना, ये सारा काम स्टेट गवर्नमेंट का है। तो इस तरीके से दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटी दोनों मिलकर चलाते हैं। इसमें क्या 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 सर?
अच्छा पता नहीं, मैं इसे भी अभी अपडेट नहीं, अपडेट नहीं हूँ, मैं देख लूँगा एक बार, ठीक है। हाँ मैं अपडेट कर लूँगा, क्योंकि मैंने जहाँ तक देखा था मैंने गवर्नमेंट का ही वेबसाइट रेफर किया है, ये सारा गवर्नमेंट का ही सोर्स है, तो गवर्नमेंट के वेबसाइट पे अभी तक तो मैंने ये देखा नहीं है कोई अपडेशन जो आप बता रहे हो। हाँ, गरीब कल्याण योजना एक जरूर चालू हुई थी, गरीब कल्याण योजना, पीएम गरीब कल्याण योजना, आपको पता होगा। तो उसमें क्या हुआ था कि उसमें अगर आप ऐसा कह रहे हो तो ये जो मिलना था वो तो मिलेगा ही, उसके अलावा कुछ और अनाज एडिशनल वो कोरोना टाइम में, कोविड के टाइम पे वो गरीब कल्याण योजना के तहत मिलना था। तो ये चेंजेस था, ये जो मुझे पता है। लेकिन national food security act के अंदर अगर कोई अमेंडमेंट हुआ है इसमें, तो वो अभी मैंने क्योंकि गवर्नमेंट वेबसाइट ही रेफर किया है तो उसमें तो ये अपडेट नहीं था, but but still I will check it, ठीक है। अच्छा ठीक है, जो भी है अभी चेंजेस मुझे मतलब मैंने देखा नहीं है, क्योंकि जो भी होता है गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जनरली कभी भी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होती है, ठीक है। तो अगर कोई भी अगर आप डेटा चेक कर रहे हो, क्योंकि बहुत टाइम क्या होता है कि प्रपोजल होता है, आपका जो भी चीज़ होता है पहले प्रपोजल मोड में होता है, प्रस्ताव होता है, फिर डिस्कशन होता है, फिर फाइनल होता है। तो कब कई टाइम आपको मिल सकता है जानकारी में या पढ़ सकते हो क्या कि ड्राफ्ट मोड में है, प्रस्ताव है या प्रपोजल है, तो आप ऐसा मत सोचो कि वो फाइनल हो गया है। पहले उसे फाइनल जब लागू हो जाएगा, अमेंडमेंट हो जाएगा, तब उसे मानो कि वो फाइनल हो गया है, ठीक है। तो वो भी आपको आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि जब भी प्रस्ताव आ गया तो आप ये मत मान लेना कि वो चेंजेस हो ही गया है। तो जब भी आप पढ़, पढ़ रहे हो तो ये देखो कि प्रस्ताव है ये या फाइनल है, ठीक है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना। अगर हुआ होगा तो मैं एक बार चेक कर लूँगा, ठीक, कोई दिक्कत की बात नहीं है, और फिर अगले क्लास में अमेंड करवा दूंगा, ठीक है। यस, पिंटू कुमार कह रहे हैं कि कोविड वाले की वजह से ही ज़्यादा मिल रहा है, ठीक है, मैं मुझे भी वही पता है, बट ठीक है, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम लोग आते ही रहेंगे, फिर चेंज कर लेंगे। क्लियर, कोई डाउट? तो अब चलते हैं, इसका एक क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर उसके बाद लास्ट पॉइंट पर डिस्कस करेंगे। ये national food security act आपको जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसमें आपको पीएम पोषण स्कीम भी मैंने डिस्कस किया था, तो पीएम पोषण स्कीम भी इससे लिंक है, और इससे बहुत सारे और भी अलग-अलग, जैसे one nation one ration scheme आएगा एक, ठीक है, एक एक देश एक राशन, तो वो भी आपका एक स्कीम है जो आने वाला है, मतलब आपका पूरे देश में एक ही राशन कार्ड होगा, ठीक है। तो आप मतलब एक राशन कार्ड बनेगा, आप उससे आप अपने स्टेट में या कहीं और जा रहे हो तो वहां भी आप राशन से, राशन कार्ड से अनाज ले सकते हो। पहले क्या होता कि आपका राशन कार्ड जहां है, मान लो अगर आप यूपी से हो तो अगर आपका यूपी में अनाज है तो राशन कार्ड है तो आप सिर्फ यूपी में ही राशन कार्ड ले सकते हो अनाज। लेकिन अगर आप दिल्ली आ गए हो कोई काम की वजह से एज अ माइग्रेंट, तो आपको यहाँ पर अनाज नहीं मिलता था पहले। तो इसलिए one nation one ration scheme आया है, उसे हम बाद में डिस्कस करेंगे, don't worry. लेकिन ये स्कीम ये जरूरी है, इंपॉर्टेंट है। चलो क्वेश्चन देख लेते हैं। Consider the following statements? Implementation of National Food Security Act 2013, मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, ठीक है। National Food Security Act 2013 is sole responsibility, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसे समझ लेना थोड़ा सा, sole responsibility of central government, मतलब ये सिर्फ अकेले सेंट्रल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है National Food Security Act को इम्प्लीमेंट करना, ठीक है। सोल मतलब अकेले। Second, National Food Security Act 2013 mandate providing food grain, subsidized food grains, subsidized food grains to all the people. Which of the above statements are correct? A, only one, B, only two, C, all of the above, D, none of the above. बताओ। हाँ, D. Okay, anyone else having different answer? हाँ जी, डी। ओके, और ऑनलाइन वाले और भी बताओ, तुमने बताया और बताया, बाकी लोग बताओ, यहाँ पर भी बताओ भाई, सब लोग बताया करो। हाँ, ए, ओके, और कोई?
अगर आपने लेक्चर ध्यान से सुना है तो आप बता दोगे, जो नहीं बता पा रहे हैं इसका मतलब कि वो लेक्चर ध्यान से नहीं सुने हैं, मतलब वो लेक्चर के दौरान बोर हो रहे थे और उनका ध्यान कहीं और था तब। क्योंकि ऐसा होता है काफ़ी टाइम कि आप लेक्चर में होते हो लेकिन आपका ध्यान कहीं और होता है, बोर होने लगते हो। तो बताओ बाकी ऑनलाइन वाले, बाकी बताओ, पिंटू तनु ने बताया है, बाकी लोग। सो, चलो मैं बता देता हूँ। Consider the following statement, implementation of National Food Security Act 2013 is sole responsibility, sole मतलब अकेले, अकेले की जिम्मेदारी, ठीक है, अकेले की जिम्मेदारी है किसकी? सेंट्रल गवर्नमेंट की। क्या ये सही है? हाँ सही है। अभी तो हमने डिस्कस किया ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करता है, अनाज देता है, अनाज पहुंचाता है स्टेट में, और उसके बाद फेयर प्राइस शॉप के थ्रू माध्यम से कौन देता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है, स्टेट गवर्नमेंट। और मैंने लिखाया था अभी कि ज्वाइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मैंने स्टेटमेंट लिखवाया था, तो ये क्या हो जाएगा, गलत, ठीक है, ये गलत हो गया तो जहां भी वन वन है वो गलत हो जाएगा, यहाँ भी वन है, यहाँ भी वन है, है ना, ऑल ऑफ देम मतलब वन एंड टू बोथ, तो वन यहाँ भी है, वन गलत हो गया तो ये भी, क्योंकि करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है ना, करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है तो ये इनकरेक्ट हो गया, तो ये ऑप्शन खत्म, ये ऑप्शन खत्म, आप फिफ्टी फिफ्टी पे आ गए, बी और डी में से कोई एक होगा। और आप एग्जाम में काफ़ी टाइम ऐसे सिचुएशन में आ जाते हो कि आपको इन दोनों में से अब एक कोई चूज करना होता है, आपको दूसरा स्टेटमेंट का पता ही नहीं होता है आंसर, ठीक है। तो आपको थोड़ा कॉमन सेंस वगैरह याद लगाना होता है, जब ये लेक्चर ध्यान से सुनोगे, पढ़ोगे, रिवीजन करोगे, तब आपको थोड़ा सा कॉमन सेंस लगा सकते हो। National food security act 2013 mandate मतलब ये आदेश देता है क्या, providing subsidised food grains to all the people, to all the people, मतलब सब्सिडाइज कम रेट में अनाज सबको प्रोवाइड करने का ये इसका उद्देश्य है। क्या ऐसा है? सभी को अनाज प्रोवाइड करता है सब्सिडाइज रेट में, सभी को नहीं करता है, पुअर पीपल को, ठीक है। मैंने बताया था 75% of the rural population and 50% of the urban population, मतलब टू थर्ड पॉपुलेशन ही सिर्फ है, ठीक है ना। तो यानी ये सबको नहीं प्रोवाइड करता है, तो ये भी गलत हो गया, और जब ये गलत हो गया तो ये भी गलत हो गया, तो इसका मतलब ये सही है, ठीक है। एनी डाउट? तो इस तरीके से आप एलिमिनेशन मेथड को जब आप क्वेश्चन करते हो तो एलिमिनेशन मेथड को यूज करने का कोशिश करो, क्योंकि एग्जाम में बिलीव मी जब आप एग्जाम दोगे तो आप फिर ये चीज़ याद करोगे कि आपका एलिमिनेशन मेथड ही काम आएगा, और अगर एलिमिनेशन मेथड आप यूज़ नहीं करोगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा प्री में, ठीक है। तो इसलिए एलिमिनेशन मेथड की प्रैक्टिस अभी से आदत डालो थोड़ा थोड़ा।